तो बच्चों, जवाहर नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय और जितने भी स्कूल्स में एडमिशन के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं या आपने भरे हैं, उनके एंट्रेंस की बेहतरीन तैयारी के लिए एग्जाम कार्ड की ये बुक, अग्रवाल एग्जाम कार्ड की ये बुक बहुत ही अच्छी बुक है, इसे जरूर मंगाएं और इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो बच्चों चलो आज हम पढ़ते हैं Hindi, और Hindi में एक टॉपिक है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। इससे क्वेश्चन Hindi में भी आते हैं और इंग्लिश में भी आते हैं। तो आज हम Hindi के लिए डिस्कस करते हैं, इंग्लिश के मैंने पढ़ा दिए हैं और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से जाकर वीडियो जरूर देख लीजिए। चलो देखते हैं फिर क्या है, ये होते क्या है। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं, ये होते हैं कि जैसे कोई भी हम वाक्य बोल रहे हैं, कोई भी हम भाषा बोलते हैं, तो उनमें एक ही शब्द के लिए, मतलब एक, कई शब्दों के लिए एक शब्द का, यानी पूरे वाक्य के लिए केवल एक शब्द का प्रयोग करते हैं, जिन्हें ही हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं या फिर इन्हें वाक्यांश बोधक शब्द कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर बहुत सी चीजें आप खुद से जान जाओगे और काफी चीजें, सारी चीजें आपको मैं बता दूंगा। तो चलो देखते हैं क्या कह रहा है कि पहला है अपनी हत्या करने वाला। अगर ये वर्ड आए अपनी हत्या करने वाला, तो इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या होगा? तो भाई देखो, जो अपनी हत्या करेगा वो आत्महत्या, ठीक है ना, वो कर्म जो होगा वो आत्महत्या होगा। लेकिन ये जो कार्य किया जाएगा ये आत्मघाती, ठीक है ना, इसको बोलते हैं आत्मघाती। याद हो गया कि अपनी हत्या करने वाला आत्मघाती, आत्महत्या भी हो सकता है। फिर जो देखने में प्रिय लगे, यानी जो देखने में अच्छा लगे उसे क्या कहते हैं? प्रियदर्शी। प्रिय का मतलब होता है अच्छा और दर्शी का मतलब होता है देखने में, तो जो देखने में अच्छा लगे वो प्रियदर्शी। फिर आता है ऐसा व्यक्ति जो मांस ना खाता हो, मतलब ऐसे लोग जो मांस नहीं खाते उन्हें क्या कहा जाता है, चाहे व्यक्ति हो चाहे कोई भी एनिमल हो सकता है जो वेजिटेरियन हो, ठीक है ना, तो उसे हम बोलते हैं शाकाहारी। क्या बोलते हैं? शाकाहारी। फिर मांस खाने वाला, जो मांस खाते हैं उन्हें बोलते हैं मांसाहारी। अब यहां देखो बात समझो, शाकाहारी का मतलब होता है जो मांस बिल्कुल नहीं खाते, और मांसाहारी का मतलब होता है जो मांस खाते हैं, ठीक है। अक्सर ये पूछते हैं लोग कि आप शाकाहारी हो या मांसाहारी, तो भैया देखो हम शाकाहारी हैं ना तो मांसाहारी, हम क्या हैं? हम सर्वाहारी हैं। तो अगर दोनों चीजें खाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? सर्वाहारी, ठीक है। अच्छा, एक चीज और भी आता है कि हम खाते हैं या नहीं खाते ये मैटर नहीं रखता, ठीक है, क्योंकि ये साइंस में बताया जाता है कि एनिमल्स जो होते हैं वो दोनों चीजें, जैसे ह्यूमन हो गया तो वो दोनों चीजें खाता है, व्यक्तिगत नहीं पूछा जा रहा, पर्सनली नहीं पूछ रहा, ठीक है। तो ये अगर ह्यूमन के बारे में आता है तो ह्यूमन कैसा है? ओमनिवोरस है, यानी सर्वाहारी है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। जो भूमि उपजाऊ हो, जो भूमि उपजाऊ हो उसे बोलते हैं उर्वर। ऑप्शन में उर्वरक भी आता है तो उर्वरक नहीं होगा, ठीक है। जो भूमि उपजाऊ हो उसे बोलते हैं उर्वर। जो भूमि उपजाऊ ना हो तो ये तो जानते ही हो बंजर, ठीक है। तो जो भूमि उपजाऊ ना हो वो बंजर। फिर जो सबको प्रिय हो, जो सबको तो सबको होता है सर्व, और प्रिय का मत, का तो प्रिय हो जाएगा, यानी जो सबको प्यारा हो उसे बोलते हैं सर्वप्रिय, ठीक है। फिर देखो जो आंखों के सामने हो, तो जो आंखों के सामने हो रहा होता है उसे बोलते हैं प्रत्यक्ष। जो आंखों के सामने है वो प्रत्यक्ष, और जो आंखों के सामने नहीं है उसे बोलते हैं परोक्ष। समझ में आ गया होगा इतना। चलो आगे देखते हैं। अगला देखो, जो जन्म से अंधा हो, जो जन्म से अंधा हो वो जन्मांध। जो जन्म से अंधा हो उसे क्या बोलते हैं? जन्मांध बोलते हैं। और जो मोक्ष चाहता हो, अच्छा मोक्ष का मतलब क्या होता है? जैसे ये मान्यता है ना कि जो ह्यूमन है, ह्यूमन बीइंग, उनका पुनर्जन्म होता है। उनका पुनर्जन्म जो होता है उनके कर्मों के आधार पर होता है। यानी अगर कर्म अच्छे हैं तो उन्हें अच्छी योनि में जन्म मिलेगा, मतलब वो किसी अच्छे रूप में जन्म लेंगे। लेकिन ये क्या होता है कि चाहे अच्छे रूप में लें चाहे बुरे रूप में लें, ऐसा माना जाता है कि हमें इस दुनिया का सुख दुख भोगना है, तो इससे मुक्ति जो मिलती है उसी को बोलते हैं मोक्ष, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो मोक्ष चाहता है उसे बोलते हैं मुमुक्षु, ठीक है। देखो तीनों में मात्रा है, मुंह में मुंह और छु, ठीक है, तो तीनों में मात्रा है तो हो जाएगा मुमुक्ष। जो देखने योग्य हो, तो जो देखने योग्य हो वो क्या होते हैं? दर्शनीय। जो देखने योग्य हो वो दर्शनीय। फिर रात में घूमने वाला, मतलब ऐसे चीजें जो जानवर या लोग जो रात में घूमते हो या रात में निकलने वाले जो जानवर होते हैं उन्हें बोलते हैं निशाचर। अच्छा, निशा का मतलब ही होता है रात, ठीक है, ये पर्यायवाची में हम लोग पढ़ेंगे। निशा का मतलब होता है रात और चर का मतलब होता है घूमने वाला, तो रात में घूमने वाला निशाचर। फिर आता है परोप करने, परोपकार करने वाला, तो परोपकार करने वाला कौन होता है? परोपकारी, परोपकार करने वाला परोपकारी। फिर जो दूर की सोचे, दूर की सोचे का मतलब जो आगे की भी बात सोचे, मतलब भविष्य के बारे में सोचे, उसे क्या बोलते हैं? दूरदर्शी, ठीक है, दूरदर्शी। जैसे यह आता है, जैसे कोरोना वायरस जब यहाँ आया तो यहाँ पर जो यहाँ के जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है उनको ये बात समझ में आ गई कि ये बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला, तो उन्होंने लॉकडाउन लगा दिया। किसकी वजह से? ताकि आगे चल के प्रॉब्लम ना हो। तो आगे के बारे में सोचना ही क्या होता है? दूरदर्शी होता है, ठीक है ना। फिर जो भविष्य में आने वाला हो, तो जो भविष्य में मतलब जो आगे आने वाला है उसे बोलते हैं आगामी। क्या बोलते हैं? आगामी। जो भविष्य में आने वाला हो उसे आगामी। जो बिना तिथि के आए, अब ये क्या होता है? बिना तिथि के आए तो जाहिर सी बात है जो बिना तिथि के आए वो मेहमान होते हैं, यानी अतिथि, ठीक है। मेहमान बुलाए नहीं जाते, मेहमान खुद आते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, जो बिना अतिथि के आए वो जो बिना तिथि के आए वो अतिथि। हो सकता है बहुत से लोगों ने फ़िल्म देखी हो, अतिथि कब जाओगे, ठीक है, तो उसमें देखो तो वो बिना आ, किसी के यानी दूसरे का मेहमान होता है, दूसरे का अतिथि होता है और वो उनके घर आ जाता है, ठीक है। तो यह क्या होता है, जो बिना तिथि के आए अतिथि। फिर आकाश को छूने वाला, मतलब आकाश को कौन छू सकता है, लेकिन ये होता है ना कि जो बहुत ऊंचा हो, जो बहुत ऊंचा हो उसे बोलते हैं गगनचुंबी। जो आकाश को छू, अगर ये आ जाता है आकाश को छूने वाला, तो इसका मतलब जो बहुत ऊंचा हो जैसे गगनचुंबी। जैसे इस देख रहे हो, ये देख रहे हो ना कुतुब मीनार है, तो कुतुब मीनार बहुत ऊंचा है, तो बहुत ऊंचा है तो इसको हम क्या बोलते हैं, गगनचुंबी है ये इमारत, ठीक है ना। फिर जो सब कुछ जानता हो, मतलब जो सब कुछ जानता हो उसे बोलते हैं सर्वज्ञ, ठीक है, जो सब कुछ जानता हो उसे सर्वज्ञ। और उसके बाद जो कभी बूढ़ा ना हो उसे क्या कहते हैं, जो कभी बूढ़ा ना हो, तो जो कभी बूढ़ा ना हो उसे अजर कहते हैं, और जो कभी मरे नहीं उसे अमर कहते हैं, यानी अमर अजर है, बोलते हैं ना अमर अजर। तो अमर का मतलब होता है जो कभी मरे नहीं, और अजर होता है जो कभी बूढ़ा ना हो, ठीक है। फिर जो साथ में काम करने वाला होता है, यानी जो हमारे साथ काम कर रहा होता है हमारे ऑफिस में या फिर, ठीक है, या हमारे साथ में, तो उसे हम बोलते हैं सहकर्मी, इंग्लिश में बोलते हैं उसे कलीग, ठीक है ना। तो साथ में काम करने वाला क्या होता है, सहकर्मी होता है। फिर होगा साथ पढ़ने वाला, तो जो साथ में पढ़ता है उसे बोलते हैं सहपाठी, ये तो जानते ही हो, जो साथ में पढ़ता है उसे बोलते हैं सहपाठी, ठीक है। फिर क्या, साथ चलने वाला, जो साथ में चल रहा हो उसे बोलते हैं सहचर, ठीक है, सहचर चलने वाला, निकलने वाला। तो जो साथ में चलता है, यानी होता नहीं कि हाथ में हाथ पकड़ के चलते हैं, तो उन्हें बोलते हैं सहचर, ठीक है ना। तो चलो वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, अपने फ्रेंड में शेयर कर दो, और अगर चैनल पर नए हो तो बच्चा चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो, ताकि हमारी हर क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलो आगे देखते हैं। चलो आगे देखो, जिसका नाथ ना हो, जिसका नाथ ना हो का मतलब क्या है, जिसका कोई गार्जियन ना हो, ठीक है, तो उसे बोलते हैं, पहले तो ये बोलते हैं जिसका नाथ हो तो उसे बोलते हैं सनाथ, और जिसका कोई नाथ ना हो उसे बोलते हैं अनाथ। ये तो पढ़े होंगे ना, जिनके माँ बाप नहीं होते उन्हें अनाथ बोलते हैं। तो जिसका नाथ हो वो सनाथ, और जिसके नाथ ना हो, जिसके माता पिता ना हो वो अनाथ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। जिसका कोई शत्रु ना हो, जिसका कोई शत्रु ना हो तो उसे बोलते हैं अजात शत्रु, ठीक है, जिसका कोई शत्रु ना हो उसे बोलते हैं अजात शत्रु। फिर जहां जाया ना जा सके, यानी जहां तक जाना असंभव हो उसे बोलते हैं अगम्य, ठीक है, जहां तक जाना संभव हो उसे बोलते हैं अगम्य। जो बिना वेतन के काम करे, ठीक है, जो बिना वेतन के काम करे उसे बोलते हैं अवैतनिक। देखो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो हमारे यहाँ काम करते हैं लेकिन उसके लिए वो पैसे नहीं लेते, ठीक है ना, तो इसको क्या बोलते हैं, अवैतनिक। जैसे ये आपका चैनल है Shravan guruji, तो इस चैनल पे देखो क्या है कि केवल काम कर रहा हूं मैं, ठीक है, आपसे पैसे नहीं ले रहा हूं, तो मैं किस तरह का काम कर रहा हूं, अवैतनिक काम कर रहा हूं, ठीक है। तो चलो फिर जिस अगला देखते हैं, जिसमें जानने की इच्छा हो, यानी हर चीज को जानने की इच्छा हो उसे बोलते हैं जिज्ञासु। क्या बोलते हैं, जिज्ञासु।
फिर जिसका वर्णन न हो, जिसका वर्णन न हो उसे बोलते हैं अवर्णीय। जिसका वर्णन न हो उसे बोलते हैं वर्णीय, और जिसका वर्णन हो उसे बोलते हैं वर्णीय। ठीक है। फिर जो ज्यादा बोलता हो, जो ज्यादा बोलता हो उसे बोलते हैं वाचाल। क्या बोलते हैं? जो ज्यादा बोलता हो उसे बोलते हैं वाचाल। फिर जो कम बोलता हो उसे बोलते हैं मितभाषी। क्या बोलते हैं? मितभाषी। जो ज्यादा बोलता हो उसे बोलते हैं वाचाल, और जो कम बोलता हो उसे मितभाषी, यानी कम बोलने वाला। ठीक। फिर आगे देखते हैं, जो माह में एक बार होता हो, तो जो माह में एक बार होता हो उसे बोलते हैं मासिक, यानी महीने में एक बार जो होता है उसे बोलते हैं मासिक, और जो साल में एक बार होता है उसे बोलते हैं वार्षिक। ठीक है ना। तो यहां से हो गया जो माह में एक बार होता है मासिक, और जो वर्ष में एक बार होता है उसे बोलते हैं वार्षिक। फिर आता है जो कम जानता हो, मतलब किसी चीज के बारे में कम जानकारी हो तो उसे बोलते हैं अल्पज्ञ, मतलब अल्पज्ञानी, अल्पज्ञान है। ठीक है ना। जो कम जानता हो उसे अल्पज्ञ। फिर जिसे जाना ना जा सके, अब यहां देखते हैं जिसे जाना ना जा सके उसे बोलते हैं अज्ञेय। जिसे जाना ना जा सके कहने का मतलब क्या है कि जिसके बारे में कुछ हम लोग पता ना कर पाए वो क्या होता है? अज्ञेय। ठीक है। फिर अगला देखते हैं, जो कुछ ना जानता हो, जो कुछ ना जानता हो उसे बोलते हैं अज्ञेय। ठीक है, जो कुछ ना जानता हो उसे अज्ञेय। और जो बात पहले कभी ना हुई हो उसे बोलते हैं अभूतपूर्व। कहते हैं ना अभूतपूर्व घटना, अभूतपूर्व योगदान। तो जो बात पहले कभी ना हुई हो उसे बोलते हैं अभूतपूर्व। फिर जिसमें शक्ति ना हो, अब देखो जिसमें शक्ति ना हो उसे बोलते हैं अशक्त। जिसमें शक्ति ना हो उसे बोलते हैं अशक्त। और जिसका कोई नाथ ना हो वो होता अनाथ, मैंने पहले ही बता दिया। तो क्या हो, जिसका, जिसमें शक्ति ना हो उसे बोलते हैं अशक्त, और जिसमें बहुत शक्ति हो तो शक्तिशाली। ठीक है, तो जिसका कोई नाथ ना हो वो अनाथ। और जिसमें कोई संदेह ना हो, जिसमें कोई यानी कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन पर संदेह नहीं होता नहीं है, तो उन्हें बोलते हैं निस्संदेह। ठीक, क्या होता है, जिनमें कोई संदेह ना हो तो उन्हें बोलते हैं निस्संदेह। जो नया आया हो, जो नया आया हो उसे बोलते हैं नवागत, यानी नव प्लस आगत, यानी जो नया आया हो उसे नवागत। जो नया जन्मा हो उसे बोलते हैं नवजात, कहते हैं ना नवजात शिशु, तो जो नया जन्मा हो वो नवजात। ठीक है, फिर जो नया जन्मा हो वो हो गया नवजात। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं कुलीन। जो अच्छे कुल में जन्मा हो तो उसे बोलते हैं कुलीन। चलो आगे देखते हैं। आगे देखो भैया क्या है कि जो उपकार को माने, जो उपकार को माने उसे बोलते हैं कृतज्ञ, जो उपकार को माने वो कृतज्ञ, और जो उपकार को ना माने वो कृतघ्न। ठीक है, उपकार को मानने वाला कृतज्ञ और जो उपकार को ना माने कृतघ्न। ठीक है, केवल देखो इसमें क्या है और इसमें कहना है। ठीक है, तो ये याद रखना। उसके बाद सदा रहने वाला शाश्वत, जो हर चीज हमेशा के लिए हो उसे क्या बोलते हैं? शाश्वत। फिर बहुत तेज चलने वाला, जो बहुत तेज चलता हो उसे बोलते हैं द्रुतगामी। क्या बोलते हैं? द्रुतगामी। फिर जिसका इलाज ना हो सके, तो जिसका इलाज ना हो सके उसे बोलते हैं असाध्य। जिसका इलाज ना हो सके उसे बोलते हैं असाध्य। जिसे भुलाया ना जा सके उसे बोलते हैं अविस्मरणीय। क्या होता है? जिसे भुलाया ना जा सके उसे बोलते हैं अविस्मरणीय। देखो अस्मरणीय है ना याद करना, तो उसमें अवि लग गया, तो इसका हो गया जिसे भुलाया ना जा सके यानी अविस्मरणीय। ठीक है, उसके बाद जिसे जीता ना जा सके उसे बोलते हैं अजेय या अपराजेय, मतलब जिसे हराया ना जा सके, तो यानी ये होता है जिसे जीता ना जा सके अजेय या अपराजय। जो वर्ष में एक बार होता हो वार्षिक, मैंने ये पहले ही बताया आपको। फिर जो सप्ताह में एक बार होता उसे बोलते हैं साप्ताहिक। क्या होता है? जो सप्ताह में एक बार होता है उसे बोलते हैं साप्ताहिक। जो पंद्रह दिन में एक बार होता है, अब यहां से देखो पंद्रह दिन में उसे बोलते हैं पाक्षिक। पंद्रह दिन को पक्ष बोलते हैं ना, तो जो पंद्रह दिन में एक बार होता है उसे बोलते हैं पाक्षिक। जिसका आदि ना हो वो होता है अनादि। ठीक है, जिसका आदि ना हो मतलब कहां से शुरू हुआ है तो बोलते हैं अनादि। ठीक है, उसके बाद जिसका अंत ना हो वो होता है अनंत, यानी जो जिसकी शुरुआत ना पता हो वो अनादि, और उसका अंत कहाँ होगा? अनंत। ठीक है, जिसका कोई संतान ना हो उसे बोलते हैं निस्संतान। जिसका कोई संतान ना हो उसे बोलते हैं निसंतान। फिर ऊपर लिखी हुई, तो ये तो पता ही है, ऊपर लिखित जो चीजें ऊपर लिखी हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम एक शब्द में? ऊपर लिखित। और जो चीजें नीचे लिखी हैं उन्हें क्या बोलते हैं? निम्नलिखित। जो चीजें ऊपर लिखी हैं वो ऊपर लिखित, और जो चीजें नीचे लिखी हैं वो निम्नलिखित। ठीक है ना, तो चीजें याद हो रही होंगी। चलो आगे देखते हैं। देखो इतिहास, अगला क्या है? इतिहास से संबंधित। देखो बच्चा क्या बोलते हैं इतिहास से संबंधित, तो उसे बोलते हैं ऐतिहासिक। इतिहास से जो संबंधित हो उन्हें बोलते हैं ऐतिहासिक। फिर राजनीति से संबंधित, जो चीजें राजनीति से संबंधित हो उन्हें बोलते हैं राजनैतिक। जो राजनीति से संबंधित हो उन्हें बोलते हैं राजनीतिक। और जो करने योग्य ना हो, जो करने योग्य ना हो उसे बोलते हैं अकरणीय, मतलब जिसे करने मतलब करने लायक ही नहीं है तो उसे क्या बोलते हैं? अकरणीय। और जो करने योग्य हो वो करणीय। ठीक है, कहते हैं कि इनका आचरण अनुकरणीय है, मतलब हम लोगों को भी फॉलो करना चाहिए। तो ये हो गया, जो करने योग्य ना हो वो अकरणीय, और जो करने योग्य हो वो करणीय। दोपहर के बाद का समय उसे बोलते हैं अपराह्न। क्या बोलते हैं? अपराह्न।
और जिसका कोई आधार ना हो उसे बोलते हैं निराधार। जिसका कोई आधार ना हो उसे बोलते हैं निराधार, मतलब जिसका कोई मतलब ना हो तो वो होता है निराधार। जिसके समान कोई दूसरा ना हो तो होता है अद्वितीय, मतलब केवल एक ही हो तो उसके इस तरह से कोई और ना हो तो उसे हम बोलते हैं अद्वितीय, ठीक है। फिर काम से जी चुराने वाला, ये तो पता ही है, जो काम से जी चुराता है उसे क्या बोलते हैं? कामचोर। जो काम से जी चुराता है वो कामचोर, ये तो घर में भी हम लोग सुनते हैं। उसके बाद फिर आता है मेहनत करने वाला, वो होता है मेहनती और कर्मठ, जैसे मम्मी पापा तो क्या होते हैं, मेहनत, मेहनती और कर्मठ काम करने वाले। जिनकी आयु लंबी हो वो क्या कहलाते हैं? दीर्घायु, यानी दीर्घ का मतलब बड़ा होता है आयु, तो जिनकी आयु बड़ी हो यानी लंबी हो दीर्घायु। जिनकी आयु छोटी हो तो छोटे को अल्प बोलते हैं, तो अल्प आयु, अल्प प्लस आयु मतलब जिनकी आयु छोटी हो तो उन्हें बोलते हैं अल्प आयु। फिर दोपहर से पहले का समय, दोपहर का समय क्या होता है? अब दोपहर के बाद का समय अपहरण, ठीक है, अपराह्न, अपराह्न होता है दोपहर के बाद, और दोपहर के पहले का पूर्वाह्न, ठीक है, पूर्वाह्न, तो ये होता है। तो ये सत्तर वर्ष थे, मुझे लगे कि हाँ ये आपको जानने चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड में शेयर कर दो, और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो। चलो बच्चा फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तो अगली क्लास को मिलने के लिए आपको तो यह काम करना होगा कि सब्सक्राइब बटन दबाकर बेल आइकन को प्रेस करना होगा, तब आपको मेरे क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी, ठीक है। चलो फिर अगले क्लास में मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।